सब्सक्राइब कीजिए LearningPharmacy चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट pharmacy वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपना टॉपिक Blood Pressure, जिसमें हम देखेंगे क्या होता है Blood Pressure एंड इसकी इसकी रिकॉर्डिंग, इसकी, इसको मेजर कैसे किया जाता है। सो इस वीडियो को एंड तक देखें आप, Blood Pressure के रिगार्डिंग बहुत सारी नॉलेज मिलेगी आपको। तो देखते हैं क्या होता है। देखिए What is Blood Pressure. तो देखिए ये डेफिनेशन होती है, क्या होता है Blood Pressure. Blood pressure is the force exerted by the blood against the wall of blood vessel. तो देखिए ये आपकी ब्लड वेसल होती है जिसमें ये आपका ब्लड फ्लो होता है। तो जितना ये ब्लड जो आपके ब्लड वेसल्स में फ्लो होता है, जितना ये फोर्स एग्जर्ट करता है, जितना ये फोर्स लगाता है on the walls of blood vessel में जिस समय ये फ्लो हो रहा होता है, तो उसी फोर्स को मेजर किया जाता है Blood Pressure के फॉर्म में। ना देखिए अगर हम Blood Pressure Measurement की बात करें तो टू मेजरमेंट्स ली जाती हैं Blood Pressure के समय। एक होती है systolic blood pressure. Systolic blood pressure क्या होता है, देखिए ये होता है force exerted during systole. Force जो एग्जर्ट किया जाता है आर्टेरियल वॉल पे, ब्लड जो उसमें फ्लो हो रहा है उसके द्वारा सिस्टोल के समय। और दूसरी होती है देखिए डायस्टोल, जो कि है फोर्स एग्जर्ट किया जाता है जो ब्लड के द्वारा एट्रियल वॉल पे डायस्टोल के समय। सिस्टोल क्या होता है, देखिए हमने इसको हार्ट वाले टॉपिक में भी आपने देखा था। Systolic Blood Pressure होता है वो प्रेशर, वो मैक्सिमम प्रेशर ड्यूरिंग जब ventricle कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। हमने देखा था यहाँ से देखिए वेंट्रिकल्स में जब ब्लड फिल होता है तो ये ventricle कॉन्ट्रैक्ट होते हैं एंड then ये दोनों ही जो हमारी वॉल होते हैं ये ओपन हो जाती हैं। एक से जो है पल्मोनरी आर्टरी में चला जाता है ब्लड एंड दूसरे से एओर्टा में चला जाता है। तो ventricle contraction जो है उसको कहा जाता है सिस्टोल एंड ventricle डायलेशन जो है देखिए डायस्टोल है यहाँ पर, ये होता है मैक्सिमम प्रेशर जब ventricle जो है वो रिलैक्स्ड होती हैं। हमने देखा तो ventricle रिलैक्स होती हैं तो ये दोनों ही वॉल ओपन हो जाती हैं और ब्लड जो है वो एट्रिया से ventricle में ट्रेवल करता है। इस, इस प्रोसेस को कहते हैं ventricle रिलैक्सेशन। तो उसके समय जो Blood Pressure होता है उसको डायस्टोल Blood Pressure कहते हैं। तो दोनों की ही रीडिंग जो है वो ली जाती है Blood Pressure Measurement के समय। फिर देखिए Blood Pressure Measurement में, मेजरमेंट में डिफरेंट रीडिंग्स देखते हैं कैसी होती है। देखिए सबसे पहले यूनिट क्या होती है, देखिए Blood Pressure Measurement की होती है एम एम एच जी, जो कि होती है मिलीमीटर्स ऑफ मरकरी कहा जाता है जिसको। फिर नॉर्मल Blood Pressure कितना होता है, one twenty by eighty M M of H G होता है। यहाँ पर क्या है देखिए Systolic Blood Pressure जो है, सिस्टोलिक प्रेशर है वन ट्वेंटी। सिस्टोलिक हमने देखा था ventricle जब कॉन्ट्रैक्ट होती हैं तो वो one twenty M M H G है एंड डायस्टोलिक जब ventricle रिलैक्स्ड होती हैं तो वो है एट्टी एम एम एच जी। फिर पल्स प्रेशर क्या होता है, देखिए पल्स प्रेशर डिफरेंस होता है systolic and diastolic blood pressure का, तो इसको भी मेजर किया जाता है, जो कि नॉर्मली क्या होता है देखिए अगर इनको माइनस किया जाए तो होता है फोर्टी एम एम एच जी।
देखिए कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स होती हैं Blood Pressure Measurement में जो आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहले आता है कार्डियक आउटपुट। क्या होता है देखिए कार्डियक आउटपुट ये होता है अमाउंट ऑफ ब्लड जो कि इजेक्ट की, इजेक्ट किया जाता है हार्ट से एक, in one, in one, in one minute. तो वन मिनट में जितना ब्लड जो है वो इजेक्ट किया जाता है, वो बाहर निकलता है हार्ट से, उसको हम कहते हैं कार्डियक आउटपुट। फिर स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, देखिए ये होता है कि जितना ब्लड इजेक्ट किया जाता है हार्ट से एक पूरी ही साइकिल के दौरान। तो पूरी साइकिल में क्या होता है देखिए पहले वो एट्रियम में एंटर करता है ब्लड, वेंट्रिकल रिलैक्स होती है, फिर, फिर वो एट्रियम से एंट्रिया से वेंट्रिकल में आता है, ventricle contract होती है एंड then फिर वो आउटसाइड जाता है ये पल्मोनरी आर्टरीज एंड ओटा में। तो ये पूरी एक साइकिल के दौरान जितना ब्लड जो है वो इजेक्ट किया जाता है हार्ट से उसको हम कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। नॉर्मली हार्ट जो है वो इजेक्ट करता है 70 to 80 M L of blood in one cycle. फिर क्या होता है देखिए कार्डियक आउटपुट होता है stroke volume into heart rate. ना देखिए बहुत जगह आप ये टर्म सुनेंगे पेरिफेरल वास्कुलर रेजिस्टेंस। तो क्या होता है देखिए जब भी आपकी, अ, अ, ब्लड वेसल्स में ब्लड फ्लो होता है तो उसको रेजिस्टेंस मीन्स उसको एक तरह की रुकावट का सामना करना पड़ता है। अब वो रेजिस्टेंस जो है वो डिटरमाइन की जाती है कि आपकी ब्लड वेसल का डायामीटर कितना है एंड ब्लड वेसल की टोन क्या है, आपके देखिए वास्कुलर मसल की टोन क्या है एंड डायामीटर क्या है ब्लड वेसल का। अ, फिर क्या होता है देखिए स्म-, अ, अ, नॉर्मली अगर स्मॉल होता है ल्यूमन, देखिए इस तरह का ल्यूमन अगर स्मॉल है तो क्या होगा कि रेजिस्टेंस ज़्यादा सामना करना पड़ेगा, ज़्यादा रुकावट होगी ब्लड को फ्लो होने के लिए और इस वजह से क्या होगा Blood Pressure रेज हो जाता है। इसीलिए क्या होता है वासो कंस्ट्रिक्शन जो है, जब ब्लड वेसल जो है वो कंस्ट्रिक्ट रहती है तो उसके कारण क्या होता है Blood Pressure जो है वो इंक्रीज होता है, एलिवेट होता है Blood Pressure. और जब वासो डायलेशन हो जाता है, जब ब्लड वेसल डायलेट हो जाती हैं तो ब्लड जो है देखिए ईजिली जो है वो फ्लो हो पाता है क्योंकि उसको ज़्यादा डायामीटर मिल जाता है फ्लो होने के लिए। फिर देखिए ब्लड वॉल्यूम क्या होता है, ये टर्म भी आपको सुनने को मिलेगी। सो देखिए सबसे पहले क्या होता है कि ब-, ये पूरा ही, आ, ये हमारा देखिए नॉर्मल ब्लड होता है जिसमें ये आरबीसी प्लाज्मा होते हैं। अनीमिक ब्लड में क्या होता है देखिए आरबीसी जो है उनका काउंट जो है वो कम हो जाता है। और ब्लड वॉल्यूम में क्या होता है कि ज-, लो ब्लड वॉल्यूम में क्या, क्या होता है कि आरबीसी एंड प्लाज्मा दोनों का ही जो है काउंट जो है वो घट जाता है, दोनों का ही वॉल्यूम कम हो जाता है। तो ब्लड वॉल्यूम क्या होता है देखिए ब-, जैसे ही, जैसे आपकी बॉडी में ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज होता है वैसे ही क्या होता है जो Blood Pressure जो है प्रेशर एक्सर्टेड वो भी इंक्रीज हो जाता है। इसका क्या मतलब है देखिए आपने देखा होगा जो हाइपोटेंशन पेशेंट होते हैं, जिनको लो बीपी पेशेंट होते हैं, जब उनको एडमिट किया जाता है लो बीपी, अम, शॉक के कारण तो उनको इंट्रावेनस फ्लूइड दिए जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है उनका Blood Pressure इंक्रीज हो जाए, क्योंकि उस वो इंट्रावेनस फ्लूइड जो है ब्लड वॉल्यूम को इंक्रीज कर देते हैं थोड़े समय के लिए, जिसकी वजह से उनका Blood Pressure जो है वो नॉर्मल पे आ पाए। हेमरेज एंड ब्लीडिंग में भी आपने देखा एक्सेसिव ब्लीडिंग जब हो जाती है तो क्या होता है कि ब्लड वॉल्यूम जो है वो डिक्रीज हो जाता है, Blood Pressure फॉल हो जाता है और इस कंडीशन में भी इंट्रावेनस फ्लूइड दिए जाते हैं पेशेंट को, जिससे कि ब्लड वॉल्यूम जो है उसको नॉर्मल पे लाया जा सके।
तो देखिए अभी हमने डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स को डिस्कस किया। अब हम देखेंगे कि किस तरह से ये एक दूसरे से रिलेटेड होती हैं Blood Pressure Measurement के लिए। तो Blood Pressure जो है वो बेसिकली डिपेंड करता है, देखिए cardiac output and peripheral vascular resistance पे डिपेंड करता है। Blood Pressure जो है क्या होता है, is equal to cardiac output plus peripheral vascular resistance, दोनों ही टर्म्स हमने डिस्कस की थी। यहाँ कार्डियक आउटपुट क्या है, देखिए हमने डिस्कस किया था stroke volume into heart rate है कार्डियक आउटपुट। सो अगर क्लाइंट, अगर पेशेंट जो है उसका 72 हार्ट रेट है तो उसकी कार्डियक आउटपुट कैसे कैलकुलेट किया की जाएगी, कार्डियक आउटपुट होगी इक्वल्स टू 70 इंटू 72। 70 को यहाँ पर देखिए स्ट्रोक वॉल्यूम को 70 कंसिडर किया जा रहा है और हार्ट रेट को 72 लिया जा रहा है, तो 5040 एम एल उसकी कार्डियक आउटपुट कैलकुलेट की जाएगी। फिर हमने देखा था कि Blood Pressure जो है वो ब्लड वॉल्यूम के इंक्रीज होने से भी इंक्रीज होता है, as well as heart rate के इंक्रीज होने से भी Blood Pressure इंक्रीज होता है। फिर देखिए Blood Pressure Measurement जो है वो टू वे से किया जाता है। सबसे पहले होता है हमारा डायरेक्ट मेथड, इनवेसिव, इसमें क्या होता है देखिए, इसमें ये इसको इनवेसिव मेथड भी कहा जाता है जिसमें इंसर्ट किया जाता है कैथेटर इन द आर्टरी। तो बेसिकली देखिए यहाँ पर इंसर्ट किया जाता है कैथेटर और यहाँ से देखिए फिर रीडिंग ली जाती है Blood Pressure की। मोस्टली क्या होता है सर्जरीज के टाइम पे इस तरह की प्रोसेस जो है वो की जाती है Blood Pressure Measurement की, क्योंकि पेशेंट जो है वो कोऑपरेटिव नहीं होते, वो नहीं मेजर करवा पाते अपना Blood Pressure, तो इस तरह की प्रोसेस की जाती है। बट नॉर्मली क्या होता है, non invasive indirect methods use किए जाते हैं, जिसमें देखिए पेल्पेशन, पेल्पेशन इस तरह से देखिए मोस्ट कॉमन मेथड होता है Blood Pressure Measurement का, इस तरह से मेजर किया जाता है Blood Pressure यहाँ ऐसे। एंड फिर होता है ऑस्कल्टेशन, जिसमें आपने देखा होगा जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर जो है अपने स्टेथोस्कोप से आपकी हार्ट रेट जो है, आपकी हार्ट बीट चेक करता है, फ्रंट से बैक से दोनों ही तरह से चेक कर, चेक करता है। तो बेसिकली उनको इस, इससे Blood Pressure का भी थोड़ा सा अंदाज़ा लग जाता है हार्ट रेट के साथ साथ। देखिए कौन कौन से इक्विपमेंट्स यूज़ किए जाते हैं बीपी मेजरमेंट के लिए। ये होता है देखिए स्फिग्मोमैनोमीटर, मैं इसको मैनोमीटर के नाम से भी बहुत जगह बोलते हैं। फिर होता है स्टेथोस्कोप, देन होता है अल्कोहल स्वैब जो पेशेंट के किसी जो भी एरिया है उसको क्लीन करने के लिए। रिसीवर होता है कि जो भी पार्ट जो है वो पेशेंट के बॉडी से टच हुआ है उसको इसमें रख दिया जाता है, जिससे कि वो फर्दर स्टेरिलाइज किया जा सके दूसरे पेशेंट्स के यूज़ के लिए। एंड जनरल वेस्ट बिन होता है कि कोई भी अगर डिस्पोज करना हो कोई भी चीज़ तो उसको डिस्पोज करने के लिए। तो फिर देखिए क्या होता है प्री प्रोसीजर क्या होता है। देखिए सबसे पहले क्या किया जाता है, ये एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर होता है जो कि फॉलो करना ही चाहिए किसी भी, कोई भी हेल्थ केयर प्रोफेशनल जो है उसको पेशेंट के बीपी मेजरमेंट से पहले। सबसे पहले क्या किया जाता है, ग्रीट एंड एक्सप्लेन किया जाता है प्रोसीजर टू पेशेंट कि उसका Blood Pressure मेजर करने वाले हैं हेल्थ केयर प्रोफेशनल जो भी हैं, नर्सेज हैं या डॉक्टर हैं कोई भी। फिर प्रोवाइड प्रोवाइड करते हैं प्राइवेसी और हैंड हाइजीन जो है वो परफॉर्म करते हैं जो कि Blood Pressure मेजर करने वाले हैं पेशेंट का। फिर क्या कहते हैं, पोजीशन की जाती है पेशेंट को कंफर्टेबल सिटिंग या लाइंग डाउन पोजीशन में। अगर वो बैठने की कंडीशन में है तो बैठा, तो बैठा के लिए आता है Blood Pressure मेजर किया जाता है। अगर वो नहीं बैठ सकता है तो उसको लाई डाउन किया जाता है और फिर उसको रेडी किया जाता है Blood Pressure Measurement के लिए।
तो देखिए प्री प्रोसीजर के बाद देख होता है प्रोसीजर किस तरह से बीपी मेज़र किया जाता है। सबसे पहले पेशेंट की आर्म को एक्सपोज किया जाता है, देखिए एक्सपोज होती है पेशेंट की आर्म, फिर इंश्योर किया जाता है, फिर देखिए इस तरह से ट्रैप किया जाता है ये कफ कफ पेशेंट की आर्म पे, और इंश्योर किया जाता है कि कोई भी एयर ट्रैपिंग ना हो उस कफ के बीच में, तो अच्छे से टाइटली इसको रैप किया जाता है पेशेंट की आर्म पे। एंड then फिर क्या होता है, जो हमने मैनोमीटर देखा था अभी इक्विपमेंट्स में, तो उसको क्या किया जाता है, उसको सेट किया जाता है हार्ट लेवल पे। तो मान लीजिए पेशेंट यहाँ यहाँ है तो उसके हार्ट के सामने ही इस तरह से ही ये मैनोमीटर जो है वो फिक्स किया जाता है, जिससे कि एक्यूरेट रीडिंग मिल सके Blood Pressure की। फिर क्या किया जाता है देखिए, ये देखिए यहाँ इस इससे आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए ये कफ जो है इसको रैप किया है पेशेंट की आर्म पे, और देखिए यहाँ पर हार्ट के ये क्लोज इस तरह से क्लोज होनी चाहिए ताकि अच्छे से मेजरमेंट मिल पाए। और देखिए 2.5 सेंटीमीटर अबव इसको रैप किया जाता है एंटी क्यूबिटल एरिया, तो इस एरिया को देखिए एंटी क्यूबिटल एरिया कहा जाता है। तो इसके 2.5 2.5 सेंटीमीटर अबव इस तरह से रैप किया जाता है कफ को, जिससे कि रीडिंग जो है उसको लेने में ईज लेने में आसानी हो। फिर क्या होता है देखिए, फिर क्लीन किया जाता है स्टेप। देखिए ये पूरा ही सेटअप होता है जो कि डॉक्टर या नर्सेज के थ्रू यूज़ किया जाता है। ये यहाँ पर देखिए ईयर टिप्स होते हैं जो कि वो अपने ईयर में लगाते हैं, और फिर ये पूरा ही ये इस तरह की ट्यूबिंग होती है, ये बेल होती है, यहाँ पर ये डिफ्रेगम होता है। तो ये सारे ही ईयर पीसेस को एंड डिफ्रेगम को क्लीन किया जाता है, और फिर अच्छे से इसको इंश्योर किया जाता है कि यहाँ पर इसको अच्छे से फिक्स किया जा पाए, जिससे कि साउंड जो है जो भी मेज़र करना है Blood Pressure, उसकी साउंड जो है वो क्लियर आए, मफल्ड ना हो, अच्छे से साउंड जो है वो सुनाई दे। फिर देखिए क्या किया जाता है, यहाँ पर देखिए डिफ्रेगम को यहाँ ये ब्रैकियल पल्स की जगह होती है जहाँ हमने बताया था जिसके 2.5 सेंटीमीटर अबव इसको रैप किया जाता है कफ को, तो उस ब्रैकियल पल्स के के ऊपर जो है प्लेस किया जाता है डिफ्रेगम को। यहाँ से देखिए यहाँ से साउंड जो है वो सुना जाता है डॉक्टर नर्सेज के द्वारा। फिर क्या होता है पंप, फिर क्या होता है देखिए ये कफ जो है इसको पंप किया जाता है 20 to 30 M M H G above the systolic reading. तो हमने देखा था कि नॉर्मल सिस्टोलिक रीडिंग जो है वो 120 होती है, तो उसके 20 या 30 एम एम एच जी, इसमें देखिए इसमें 30 लिया गया है, 120 प्लस 30, तो 1 इसमें 20 दिखाया गया है बट ये टोटल जो है वो 30 लिया गया है, तो 120 प्लस 30 150 एम एम एच जी तक ये जो है इसको इसको पंप किया जाता है, इसको प्रेशर, इसको इसमें जो है प्रेशर फील किया जाता है। तो आपने देखा होगा कि आपको बहुत ही ज़्यादा प्रेशर फील होता है जब इस तरह से डॉक्टर या नर्सेज जो है वो पंप करते हैं कफ को, क्योंकि वो एक्स्ट्रा पंप करते हैं जिससे कि अच्छे से रीडिंग ली जा सके। तो देखिए सबसे पहले मेजरमेंट में अच्छे से देखिएगा इस स्लाइड को, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले देखिए Blood Pressure Measurement में ये है देखिए ब्रैकियल आर्टरी, जिस जिससे जिसके थ्रू जो है ये Blood Pressure को एक्चुअल में मेजर किया जाता है। Blood Pressure क्या है देखिए 120 systolic 70 diastolic जो कि मेजर करना है।
फिर क्या किया जाता है देखिए इस तरह का काफ जो है रबर काफ इस तरह से रैप कर दिया जाता है विद इन्फ्लेटेड एयर। इन्फ्लेट की जाती है एयर। देखिए pressure in calf is above 120, जैसे हमने दिखाया था कि 150 एम एम एच एच जी तक प्रेशर जो है वो फिल किया जा, कर दिया जाता है। तो क्या होता है देखिए यहाँ यहाँ इसके कारण क्या होता है देखिए ये ब्रैकियल आर्टरी जो है देखिए ये क्लोज हो जाती है, जिसके जिससे क्या होता है कि कोई भी ब्लड जो है वो फ्लो नहीं कर पाता है, क्योंकि ये इसको पूरा ही देखिए अच्छे से रैप कर दिया है, प्रेशर लगा दिया है इस पर, तो ब्लड जो है वो फ्लो नहीं कर पा रही, ये आर्टरी क्लोज हो गई है। बट इस इस समय पे क्या होता है कि नो ऑडिबल साउंड, कोई भी साउंड जो है वो सुनाई नहीं देता है डॉक्टर या नर्सेज को जो ईयर पीसेज उन्होंने अपने कान में लगाए हैं उसमें। फिर क्या होता है देखिए नेक्स्ट स्टेप में, फिर प्रेशर जो है काफ में वो धीरे धीरे जो है वो कम किया जाता है, बिलो 120 लाया जाता है प्रेशर को। देखिए धीरे धीरे कम किया जाता है जिससे कि ब्लड जो है वो फ्लो होना शुरू हो गया है। 120 के बिलो आ जाता है बट 70 एम एम एच जी के अबव रहता है प्रेशर, जिसके कारण क्या है इस पॉइंट पे देखिए जो साउंड है वो सुनाई देता है, साउंड ऑडिबल होता है स्टेथोस्कोप में बिल्कुल इसी पॉइंट पे। फिर क्या होता है लास्ट में प्रेशर जो है काफ में उसको पूरा ही रिलीज़ कर दिया जाता है, बिलो कर दिया जाता है 70, जिससे कि कोई भी साउंड फिर से सुनाई देना बंद हो जाता है। और ये ही डायस्टोलिक प्रेशर जो है इससे कैलकुलेट किया जाता है। तो देखिए यहाँ से Systolic Blood Pressure पता चल जाता है कि कितना है पेशेंट का। यहाँ से जब साउंड कोई भी नहीं आती फिर Diastolic Blood Pressure जो है वो रीड कर लिया जाता है और इस तरह से पूरे ही Blood Pressure जो है पूरे ही इसकी Recording कर ली जाती है। देखिए इस स्लाइड पे रीडिंग के साथ साथ आपको दिखाएंगे किस तरह से होता है बीपी मेजरमेंट। तो देखिए यहाँ पर काफ को रैप कर दिया गया है, प्रेशर जो है कफ में वो इंक्रीज किया गया। देखिए यहाँ पर 120 तो इससे थोड़ा सा ज़्यादा देखिए इंक्रीज कर दिया गया है कफ में प्रेशर। अब तो और इस पॉइंट पे देखिए कोई भी साउंड जो है वो नहीं सुनाई देता है स्टेथोस्कोप में। फिर क्या कहता है Systolic Blood Pressure देखिए किस तरह से मेजर किया जाता है। फिर प्रेशर जो है कफ में देखिए यहाँ पर पूरी ही तरह से ब्लॉक कर दी गई है ब्रैकियल आर्टरी। यहाँ पर धीरे धीरे प्रेशर जो है वो रिलीज किया जाता है कफ में, ब्रैकियल आर्टरी में थोड़ा थोड़ा सा ब्लड जो है वो स्पर होने लगता है, आने लगता है। इस साउंड पे देखिए यहाँ पर ये 100 है, ये 120 है, तो इससे थोड़ा सा जब प्रेशर जो है वो डाउन किया जाता है तो इस पॉइंट पे देखिए कोरोटकॉफ साउंड जो है वो सुनाई देता है स्टेथोस्कोप में और इसी साउंड पे रिकॉर्ड की जाती है, रिकॉर्ड किया जाता है systolic pressure, systolic blood pressure. फिर लास्ट में क्या होता है देखिए प्रेशर जो है कफ में वो पूरा ही रिलीज कर दिया जाता है, पूरा ही कफ जो है उसको फ्री कर दिया जाता है। और यहाँ देखिए 80, यहाँ पर 80 से फिर डाउन लाया जाता है प्रेशर, तो यहाँ पर फिर से साउंड जो है वो डिसअपेयर हो जाता है और इस इसी जब डिसअपेयर साउंड होता है इसी प्रेशर को रिकॉर्ड किया जाता है एज अ Diastolic Blood Pressure. फिर पोस्ट प्रोसीजर होते हैं, देखिए उसके बाद क्या किया जाता है, हैंड हाइजीन परफॉर्म किया जाता है जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल है वो अपने हैंड्स को वॉश करते हैं अच्छे से। इन्फॉर्म किया जाता है डॉक्टर को कोई भी अगर रिजल्ट है उसको एबनॉर्मल या एबनॉर्मल दोनों ही रिजल्ट्स, और डॉक्यूमेंट रीडिंग रिकॉर्ड किया जाता है उसको डॉक्यूमेंटेशन की फॉर्म में। तो इस ये पूरा ही प्रोसीजर होता है बीपी मेजरमेंट का। आई होप आपको समझ आया होगा पूरा ही प्रोसीजर ये। फिर पूरे के लेक्चर की अगर हम समरी देखें तो हमने देखा Blood Pressure क्या होता है। ये फोर्स होता है जो कि एक्सर्ट किया जाता है ब्लड के द्वारा against the wall of blood vessel की वॉल्स के अगेंस्ट। Systolic Blood Pressure हम देखा 120 एम एम एच जी होता है, डायस्टोलिक 80 एम एम एच जी होता है। एम एम एच जी इसकी यूनिट होती है मेजरमेंट की। पल्स प्रेशर क्या होता है, डिफरेंस होता है इन दोनों सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक के बीच में, 40 एम एम एच जी होता है normally. Cardiac output, stroke volume, peripheral vascular resistance and blood volume के बारे में हमने डिस्कस किया। Blood Pressure जो है वो मेजर किया जाता है टू वे से, इनवेसिव जो कि डायरेक्ट मेथड होता है जिसमें कैथेटर को इंसर्ट किया जाता है पेशेंट की आर्टरी में। नॉर्मली जो सर्जरीज होती हैं उनमें ये किया जाता है, जो अनकोऑपरेटिव पेशेंट होते हैं उनके साथ। नॉन इन्वेसिव मेथड में, इनडायरेक्ट मेथड में हमने देखी दो मेथड, पेल्पेशन एंड ऑसिकल्टेशन। फिर हमने देखा जनरल मेथड क्या होता है Blood Pressure Measurement का। So thanks for watching. Next video में कवर करेंगे अपना लास्ट टॉपिक कार्डियोवास्कुलर सिस्टम का, जिसमें हम देखेंगे कार्डियोवास्कुलर डिसऑर्डर्स। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया होगा, उस पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है तो नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में आप हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं। ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों LearningPharmacy पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।